दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RNS education news में। तो दोस्तों, इस वक्त का बड़ा अपडेट मिल रहा है राजस्थान की जो तमाम जो भर्तियां हैं जिनकी परीक्षाएं नहीं हुई हैं उनके लिए जो जो फॉर्म हैं, आवेदन हैं, दोबारा से भरे जाएंगे। और ऐसा हुआ है ईडब्ल्यूएस में आयु सीमा में छूट के कारण। ये बड़ा अपडेट है दोस्तों। कौन कौन सी वो भर्तियां हैं जिनके परीक्षा फॉर्म वापस से, आवेदन फॉर्म वापस से भराए जाएंगे, तो ये बड़ी अपडेट है दोस्तों राजस्थान के लाखों जो बेरोजगार युवा अभ्यर्थी हैं उनके लिए। आखिर यहाँ पर सरकार ने दो चार दिन पहले जो ईडब्ल्यूएस को आयु सीमा और फीस में छूट का जो प्रावधान किया था, उसी के मद्देनज़र ये फैसला किया गया है। और कौन सी वो भर्तियां हैं, क्या REET भर्ती भी जो कि जिसके फॉर्म है दोबारा से ओपन होंगे, ये सवाल भी बहुत बड़ा है आप लोगों का। तो ये भी हम आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। संपूर्ण जानकारी कंप्लीट वीडियो जरूर देखें, अच्छा लगे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ये जो News है इसको पाने के लिए टेलीग्राम चैनल पर विजिट करें जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सबसे पहले मैं बात करूं दोस्तों, जी News के ट्विटर हैंडल से ये जानकारी ली गई है। जानकारी का जो स्रोत है, जो सोर्स है, वो जी News का ट्विटर हैंडल है। और यहाँ पर देखिए, जयपुर ईडब्ल्यूएस श्रेणी के युवाओं को भर्तियों में आयु सीमा की छूट। तो देखिए यहाँ पर ईडब्ल्यूएस जो श्रेणी है, जो 10% जो रिजर्व रिजर्वेशन है गरीब स्वर्ण बच्चों के लिए, उनके 10% रिजर्वेशन में जो भर्तियों में आयु सीमा में छूट दी गई, आप लोगों को ध्यान होगा वित्त विधेयक पर जो चर्चा थी, बजट पर चर्चा थी, उस पर मुख्यमंत्री ने यह आदेश जारी किए थे कि अब ईडब्ल्यूएस अभ्यर्थियों को भी आयु सीमा और जो फीस है उसमें आरक्षित वर्ग यानी कि S C S T O B C की तरह ही छूट यहाँ पे दी जाएगी। और जैसे ही आयु सीमा में छूट का ये यहाँ पर निर्णय सरकार ने किया, तो यहाँ पर हालत ये है कि दोस्तों जो मौजूदा भर्तियाँ हैं उनमें भी मिलेगा आयु सीमा का लाभ। ठीक है, मौजूदा भर्तियों में मिलेगा आयु सीमा का लाभ। डॉक्टर सुभाष गर्ग ने कहा है ये ईडब्ल्यूएस श्रेणी आरक्षण की श्रेणी में आने वाले युवाओं को विभिन्न भर्तियों में आयु सीमा में छूट यहाँ पे दी है। तो ये देखिए आयु सीमा में जो मौजूदा भर्तियाँ हैं जिनमें आयु सीमा का लाभ यहाँ पे दिया जाएगा, जिसमें तमाम जो भर्तियाँ जिनके फॉर्म भरे जा चुके हैं और जिनकी परीक्षा नहीं हुई है, जिनका एग्जाम नहीं हुआ है दोस्तों, उन पर ये फैसला लागू होगा वापस से। जैसा कि आप लोगों को ध्यान होगा जब एमबीसी को पाँच प्रतिशत किया गया था और ईडब्ल्यूएस जो आरक्षण लागू हुआ था तब भी दोबारा फॉर्म भराए गए थे जिसमें काफ़ी सारी भर्तियां शामिल थी। और अब वैसा ही नज़ारा आपको देखने को मिलेगा जिन भर्तियों की परीक्षा नहीं हुई है उनमें। तो आयु सीमा में जो छूट दी गई है, और ये दोस्तों साढ़े ग्यारह बजे के आसपास का ट्वीट है, ग्यारह बजकर तेईस मिनट, तेईस मार्च का, आज ही का, आपका कुछ देर पहले का। दूसरे यहाँ पर देखिए, जिसका लाभ महिला और पुरुष सभी अभ्यर्थियों को मिलेगा। तकनीकी शिक्षा मंत्री डॉक्टर सुभाष गर्ग ने यह बताया है दोस्तों, जिन भर्तियों की अभी परीक्षा नहीं है उनमें ईडब्ल्यूएस के उन सभी युवाओं को लाभ दिया जाएगा जिनको आयु सीमा में छूट दी गई है, इसकी तैयारी की जा रही है। तो ये बड़ा अपडेट है दोस्तों, जिन परीक्षाओं की जिन भर्तियों की परीक्षा नहीं है उनमें ये लाभ दिया जाना है। अब उसमें कौन कौन सी भर्तियां हैं जिनकी परीक्षा नहीं हुई है दोस्तों, तो देखिए यहाँ पर Patwar भर्ती, ठीक है, पटवारी भर्ती में भी ये अभी परीक्षा नहीं हुई है। इसके अलावा दोस्तों फर्स्ट ग्रेड जो कॉलेज लेक्चरर एग्जाम है उसकी भी परीक्षा यहाँ पे नहीं हुई है। RPSC SI sub inspector भर्ती सबसे चर्चित मामला इसी वजह से हुआ है दोस्तों। SI भर्ती, सब इंस्पेक्टर भर्ती में भी यहाँ पर अभी तक परीक्षा नहीं हुई है। इसके अलावा जो अभी निकाली गई हैं सहकारिता विभाग में, डेयरी विभाग में भी निकाली गई थी उनमें, ठीक है दोस्तों, उन भर्तियों में भी दोबारा से फॉर्म भराए जाएंगे, ठीक है। यानी कि जो भी जो फॉर्म है राजस्थान की जो भी भर्ती है जिसकी परीक्षा नहीं हुई है उनमें सभी में दोबारा से फॉर्म स्टार्ट होंगे। ये यहाँ पर सरकार के जो मंत्री हैं टेक्निकल Education के, चिकित्सा राज्य मंत्री भी हैं डॉक्टर सुभाष गर्ग, उनकी तरफ से कहा गया है। अब दोस्तों सवाल आता है REET जो भर्ती है उसके फॉर्म का, ये सबसे बड़ा सवाल है, असमंजस भी बना होगा बहुत लोगों के लिए। तो दोस्तों मैं बता दूं, जो पात्रता जो परीक्षा है आपकी, जो REET की जो पात्रता है जिसके फॉर्म आपके फरवरी में भरवाए गए थे, तो इसके लिए दोस्तों मैं बता दूं, ऐसा जो पात्रता का जो फॉर्म है उसमें ऐसा कहीं पे भी मेंशन नहीं था कि आयु सीमा उसमें दी गई थी, अधिकतम न्यूनतम कोई चक्कर नहीं था पात्रता में, ठीक है। तो REET के अभ्यर्थियों के लिए जहां तक है दोस्तों यहां पर शून्य चांस है, क्योंकि जो मेन विज्ञप्ति आएगी पात्रता के बाद, पात्रता के बाद जो आपका पेपर हो लेगा उसके बाद जो विज्ञप्ति आएगी टीचर्स की, जो यहाँ पर एलिमेंट्री Education राजस्थान जारी करेगा, जो पात्रता परीक्षा के बाद जो विज्ञप्ति इकतीस बत्तीस हजार पदों पर जो मेन विज्ञप्ति आएगी, आयु सीमा का जिक्र उसमें होगा, आयु सीमा का जिक्र उसमें होगा, तो ठीक है, तो वहां पर आयु सीमा में छूट वहां पर मिल जाएगी। लेकिन एक कारण ये भी हो सकता है दोस्तों, गवर्नमेंट अपने राजनीतिक लाभ के लिए हो सकता है कि REET के जो फॉर्म है वो भी वापस से यहाँ पर पुनः प्रारंभ कर दे। लेकिन मेन इशू मैंने बता दिया कि पात्रता में ऐसा कोई एज का चक्कर ही नहीं था जिसकी वजह से ये इनको आगे करना पड़े। लेकिन सरकारें होती हैं राजनीतिक लाभ के लिए, तो राजनीतिक लाभ के लिए ये REET के फॉर्म भी दोबारा से स्टार्ट कर सकते हैं। वैसे इशू यहाँ पर नहीं होने वाला है, जैसा कि पात्रता की जो विज्ञप्ति है उसमें कहीं पे भी आयु सीमा की जिक्र यहाँ पे नहीं था। लेकिन फिर भी दोस्तों जो भी सरकारी जो ऑफिशियल जो अपडेट आएगा हम उसे ही सही मानेंगे। जो चीज़ थी जो बता दी है, जिन भर्तियों की परीक्षाएं नहीं हुई है उन सब के लिए ये आदेश लागू होगा, जिसमें SI भर्ती, आरपीएससी कॉलेज लेक्चरर भर्ती, Patwar भर्ती और जो डेयरी की है, सहकारिता विभाग की है, जो भी तमाम जो भर्तियां हैं उन सब में ये कहानी आने वाली है। और दो चार दिन के अंदर इसका अपडेट भी आ जाएगा और दोबारा से फॉर्म भरना यहाँ पर स्टार्ट होगा। आरपीएससी की काफ़ी सारी भर्तियाँ, छोटी-छोटी भर्तियाँ हैं, जिसमें एचएम की जो भर्ती है तिरासी पद हैं, उसमें तो शायद डेट को एक्सटेंड कर देंगे ये लोग, ठीक है। जो एचएम की अभी निकली थी संस्कृत शिक्षा विभाग में, तो छोटी-छोटी जितनी भी भैया बड़ी भर्तियां हों उन सभी में ये चीज़ें होने वाली हैं। कर्मचारी चयन बोर्ड हो, चाहे जो कृषि पर्यवेक्षक का था जो चल रहा था आठ सौ तिरासी।
जो पदों का था उसमें भी यही होगा। सारी भर्तियों के जिनका कहने का मतलब है कर्मचारी चयन बोर्ड कोई भी भर्ती हो जिसकी परीक्षा नहीं, उन सभी के फॉर्म दोबारा से यहाँ पर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी कराकर स्टार्ट किए जाएंगे। तो बड़ा अपडेट है और एक अच्छा मौका भी है ईडब्ल्यूएस के अभ्यर्थियों के लिए, साथ ही उन अभ्यर्थियों के लिए भी जिन्होंने आवेदन नहीं कर पाए थे किसी भी रीजन से, उन सबको दोबारा आवेदन करने का मौका मिलेगा, दोबारा पार्टिसिपेट करने का मौका मिलेगा। अपनी तैयारी को लगातार करते रहें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।